Hi guys, welcome to technical study zone. अगर आप मेरे चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, एक नया रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है जो कि है netaji subhash university of technology. ये एक गवर्नमेंट ऑफ न्यू दिल्ली का एक टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है, यानी कि टेक्निकल इंस्टीट्यूट है, एक कॉलेज है। तो इस कॉलेज में से नॉन टीचिंग पोस्ट का वैकेंसी निकल के आ रहा है। इसको जानने के लिए आपको जाना होगा nsut.ac.in इस वेबसाइट पे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट ऑप्शन दिखाई देगा। रिक्रूटमेंट में आपको क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट में जाने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे रिक्रूटमेंट के एकदम फर्स्ट जो है advertisement for non teaching position at NSUT new करके लिखा है। यहाँ पे आपको advertisement for non teaching positions इसमें मिल जाएगा। तो इसमें जाके आप जो है क्लिक कीजिएगा तो आपको एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हैं ये netaji subhash university of technology, a state university under New Delhi का है। इसका Official Website सब कुछ दिया है। रिक्रूटमेंट नंबर जो यहाँ पे दिया गया है, notice number, group B and group C post का ये वैकेंसी है, जिसमें से आप देख सकते हो टोटल जो है आपको यहाँ पे आ, पोस्ट दिया हुआ है, साथ में जो है आपका पे स्केल और कितना वैकेंसी है टोटल यहाँ पे दिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे junior division clerk, junior steno, upper division clerk, library assistant, junior mechanic, head clerk, senior technical assistant, assistant store keeper, junior programmer, technical assistant, साथ में इसका पे स्केल कितना है और टोटल जो सीट है, टोटल वैकेंसी ये कि कौन सा पोस्ट में कितना है यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं टोटल जो हमारा पोस्ट है 126 पोस्ट है, ठीक है। तो ये सब जो है आपका पोस्ट डिटेल्स और पे स्केल। तो इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा details advertisement for non teaching position. तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने में आपको फिर से पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें आपको डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट का डिटेल्स मिल जाएगा। यहाँ पे कौन सा पोस्ट में क्या क्या क्वालिफिकेशन रखा है, क्या क्या एक्सपीरियंस मांगा है, टोटल डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी पोजीशन यहाँ पे आप लोग का है serial number one lower division clerk, post code number NSUT 2021 NT zero one, group C post, total vacancy कितना है, educational qualification, pay scale, age limit. तो ये है लोअर डिवीज़न क्लर्क। इसके बाद देख सकते हैं जूनियर स्टेनोग्राफर का साथ में जो है आपका upper division clerk, library assistant, junior एक मैकेनिक। तो आज हम लोग बात करेंगे जूनियर मैकेनिक के बारे में डिटेल्स में, क्योंकि आईटीआई रिलेटेड पोस्ट है और आप लोगों को आईटीआई रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देते रहता हूँ। तो ये जो है जूनियर मैकेनिक का पोस्ट आईटीआई के लिए है, तो इसका पोस्ट कोड नंबर ये है और ये जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे जो है 21 पोस्ट है, जिसमें C S C, E C E, mechanical, B S C, I C, civil design. तो इसमें कौन सी पोस्ट में कितना है, जैसे है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग टोटल पोस्ट संख्या यहाँ पे दिया है कास्ट वाइज, ठीक है, कौन सी कास्ट में कितना पोस्ट है। तो सी एस सी और ई सी ये सब का डिटेल्स का मतलब जो है यहाँ पे आपको नीचे अगर जाइएगा तो मिल जाएगा। मतलब सी एस सी का मतलब है computer science engineering, I T का मतलब है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ई सी ई का मतलब है electronics and communication engineering, B S C का मतलब है biological science and engineering, E E का मतलब है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और आई सी ई का मतलब है instrumentation and control engineering. Educational qualification क्या रखा है? एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा है ITI in relevant field and two years experience in relevant field. तो आपको आईटीआई होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। आपको रिलेवेंट फील्ड में आईटीआई होना चाहिए, साथ में आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या तो आपका DIPLOMA और डिग्री इंजीनियरिंग होना चाहिए अप्रोप्रिएट फील्ड में। DIPLOMA अगर है तो आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं देना होगा। पे स्केल देख सकते हैं पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ तक, उन्नीस सौ ग्रेड पे है पे मैट्रिक्स, और सेवन पे कमीशन में आपका है उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ। एज लिमिट जो रखा है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ये था टेक्नीशियन का आपको मतलब जूनियर मैकेनिक का वैकेंसी। तो आईटीआई वाला जितना कैंडिडेट है भर लीजिए, जिसका जैसे सिविल का है तो सिविल में भर सकते हैं, जो इलेक्ट्रिकल का है वो चाहे तो वायरमैन हो या तो इलेक्ट्रीशियन हो, वो इलेक्ट्रिकल में भर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके मैकेनिकल में जितना सारा मैकेनिकल ट्रेड है तो मैकेनिकल में भर सकते हैं, ऐसा नहीं कि फिटर टर्नर मशीनिस्ट सब ट्रेड मैकेनिकल में भर सकता है। उसके बाद हेड क्लर्क का पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट है, यहाँ पे असिस्टेंट स्टोर कीपर का है, जूनियर प्रोग्रामर का है, टेक्निकल असिस्टेंट का है। टेक्निकल असिस्टेंट में जो है आपको बी B.TECH मांग रहा है या तो BSc with two year experience मांग रहा है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन फिलिंग जो है, यहाँ पे अगर आप कोई गवर्नमेंट में सेक्टर में हो तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना पड़ेगा at the time of trade test. तो आपको सिर्फ ऑनलाइन ही अप्लाई होगा, कोई भी ऑफलाइन आपको अप्लाई नहीं करना है। और एज लिमिट, एज क्राइटेरिया दिया है कौन से पोस्ट के लिए कौन कौन सा कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिसका उन्नीस सौ चौरानवे, एक छः उन्नीस सौ चौरानवे से पहले जिसका जन्म है वो ये सब पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। वैसे ही आपको जिसका जन्म एक छः उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले है वो लोग ये सब पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा डिटेल्स में, ठीक है। उसके बाद reservation benefit S C S T O B C और ई डब्ल्यू के लिए एस के लिए रिजर्वेशन रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे उसका एज लिमिट भी रखा गया है S C S T O B C के लिए। एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल, पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल। तो ऐसे करके आपको जो है रिजर्वेशन मिलेगा। और जो लोग गवर्नमेंट सर्विस करता है वो लोग के लिए भी एज लिमिट रखा गया है। उसके बाद how to apply, apply कैसे करना है आपको, आप Apply Online में करना है। और ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका स्टार्ट हो रहा है सत्ताईस छः दो हज़ार इक्कीस से इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस तक आपको जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन चलेगा। कैंडिडेट एक से ज़्यादा पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है, मोड ऑफ सिलेक्शन है आपको computer based CBT test exam होगा, साथ में आपका स्किल टेस्ट होगा या तो प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, ठीक है। स्किल टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट जो बोलते हैं उस वो होगा। और एग्ज़ाम एग्जामिनेशन जो सेंटर होगा वो आपका न्यू दिल्ली में होगा। अगर आपका एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा संख्या में अगर भरता है तो उसमें जो है आपको अलग-अलग स्टेट में भी एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। तो उसके बाद सिलेक्शन क्राइटेरिया जो बोल रहा है, यहाँ पे सिलेक्शन क्राइटेरिया आपको जो है रिटन टेस्ट का मार्क्स के अनुसार ही आपका मेरिट लिस्ट बनेगा और एक जनरल कट ऑफ मार्क रहेगा जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा। उसके लिए आपको general candidate, E W S candidate और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना है। S C S T, P W D के लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाना होगा, तब जो है आप क्वालिफाई हो गए। उसके बाद जो है मेरिट बनेगा, जिसका ज़्यादा नंबर रहेगा रिटर्न में उसी का मेरिट बनेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है final selection will be based on total marks scored by the candidate in the computer based online test and skill test, laboratory test और प्रैक्टिकल टेस्ट।
For Group C post 75% weightage will be given for computer based online score and 25% weightage will be for test of laboratory and practical test. तो 75% मार्क्स जो है आ, आपका मान लीजिए 100 मार्क्स का आपका रिटन एग्जाम है तो उसमें से 75% मार्क्स जो है आपको वहाँ से लेगा और 100 मार्क्स का जो आपका प्रैक्टिकल टेस्ट है उसमें से आपको 25% मार्क्स लेगा, ठीक है। तो ऐसे करके जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। और ग्रुप बी का भी सेम प्रोसेस है, तो देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। उसके बाद आफ्टर सिलेक्शन के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, साथ में मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन सक्सेसफुल हो जाने के बाद जो है आपको ज्वाइनिंग मिलेगा। यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन कुछ दिया हुआ है, ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले डिटेल्स में, ठीक है। कैसे कैसे आपको सिग्नेचर, कैसे आपको कलर फोटो अपलोड करना है, ठीक है। तो ये सब डिटेल्स दिया हुआ है। और जो है एप्लीकेशन फ़ी, एप्लीकेशन फ़ी कितना रखा है ग्रुप सी पोस्ट के लिए जो रखा है आपका four hundred rupees and group B के लिए थाउजेंड रुपीज़। और प्रोसेसिंग फ़ी यहाँ पे देख सकते हैं, ग्रुप सी के लिए आठ सौ रुपये, ग्रुप बी के लिए हज़ार रुपये। और टोटल जो है आपको ग्रुप सी के लिए लगेगा बारह सौ, ग्रुप बी के लिए लगेगा दो हज़ार। S C S T P W D candidates के लिए जो है ग्रुप बी और ग्रुप सी के लिए एप्लीकेशन फ़ी जो है नील है, ठीक। सिर्फ प्रोसेसिंग फ़ी देना होगा eight hundred rupees for group C post and thousand rupees for group B post, ठीक है। तो ऑनलाइन सबमिशन स्टार्ट हो रहा है आपका सत्ताईस छः दो हज़ार इक्कीस से और क्लोजिंग हो रहा है आपका इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस तक। तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, जो लोग अभी तक अप्लाई स्टार्ट नहीं किया है वो तो वो लोग अप्लाई कर दीजिए।